हेलो, आप सबका मेरे चैनल Spreading Law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको आईपीसी के एक इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम जो upApo 1994 में पूछा गया था पूछ रही। अगर आपको इसका उत्तर पता है तो इनबॉक्स में जाकर टाइप करिए और नहीं पता है तो मेरी पूरी वीडियो वॉच कर लीजिए। क ज को नीचे गिरा देता है और ज के वस्त्रों में कपटपूर्वक ज की सहमत के बिना धन और आभूषण ले लेता है। क्या कह रहा है? क ज को नीचे गिरा देता है और ज के वस्त्रों से कपटपूर्वक ज की सहमत के बिना धन और आभूषण ले लेता है। यहाँ पे क ने क्या अपराध किया? आइए देखिए प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या कह रहा है। प्रस्तुत समस्या धारा जो आईपीसी है उसकी धारा 390 के दृष्टांत क पर आधारित है। क्या कह रहा? प्रस्तुत समस्या 390 के दृष्टांत क पर आधारित है। धारा 390 में लूट को परिभाषित किया गया है। क्या कह रहा? प्रस्तुत समस्या 390 के दृष्टांत क पर आधारित है। धारा 390 में लूट को परिभाषित किया गया है। धारा 390 लूट, सब प्रकार की लूटों में या तो चोरी या उद्यापन होता है। क्या कह रहा है? सब प्रकार की जो लूट है उसमें या तो चोरी होती है या उद्यापन होता है। चोरी कब लूट होती है? चोरी लूट होती है यदि, क्या कह रहा है कि उस चोरी को करने के लिए या चोरी के करने में या चोरी द्वारा संपत्ति, उस चोरी द्वारा संपत्ति ले जाने या ले जाने के प्रयत्न करने में। क्या कह रहा है? चोरी कब लूट होती है? कह रहा है कि यदि चोरी को करने के लिए या चोरी के करने में या उस चोरी द्वारा संपत्ति को ले जाने या ले जाने के प्रयत्न करने में अपराधी इस उद्देश्य से स्वेच्छा उस व्यक्ति को क्या करता है, मृत्यु, तत्काल मृत्यु, उपहति, तत्काल उपहति, सदोष अवरोध या तत्काल सदोष अवरोध का भय कारित करता है या करने या प्रयत्न करता है, तो वह क्या कराता है, वो जो है चोरी लूट कहलाती है। कह रहा चोरी जो लूट है वह या तो चोरी होगी या उद्यापन होगा। चोरी कब लूट होती है? तो कह रहा है चोरी तब लूट होती है जबकि यदि चोरी के करने के लिए या चोरी के करने में या उस चोरी द्वारा संपत्ति को ले जाने या ले जाने के प्रयत्न करने में अपराधी उस उद्देश्य से सामान्यतः उस व्यक्ति की तत्काल मृत्यु, मृत्यु या तत्काल मृत्यु, उपहति या तत्काल उपहति, सदोष अवरोध या तत्काल सदोष अवरोध का भय कारित करता है या करने का प्रयत्न करता है। सामान्य नियम है कि चोरी तब लूट होती है जब बल या हिंसा का तत्व शामिल हो जाता है। क्या कह रहा है कि सामान्य नियम क्या है कि चोरी तब लूट होती है जब उसमें बल या हिंसा शामिल हो जाती है। मृत्यु या तत्काल मृत्यु, चोरी प्लस उपहति या तत्काल उपहति लूट। फिर कह रहा है कि सदोष अवरोध या तत्काल सदोष अवरोध। क्या करता है कि जब चोरी करने के लिए जब बल या हिंसा का प्रयोग करता है जिसका आशय क्या होता है, मृत्यु, तत्काल मृत्यु, चोरी तत्काल सॉरी, चोरी उपहति तत्काल उपहति और फिर सदोष अवरोध या सदोष सदोष अवरोध या तत्काल सदोष अवरोध। लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि उपयुक्त चोरी करने के लिए जो चोरी करने में या चोरी करने, क्या कह रहा है कि लेकिन महत्वपूर्ण क्या है कि चोरी करने के लिए या चोरी करने में या चोरी की संपत्ति को ले जाने के लिए होनी चाहिए। यह ज़रूरी है कि जो उपयुक्त जो चोरी की गई है, वह क्या चोरी करने में या चोरी करने के लिए या करने में या चोरी की संपत्ति ले जाने या ले जाने के प्रयत्न के लिए की जाती है। प्रस्तुत समस्या में क ज को गिरा देता है और ज के वस्त्रों से कपट पूर्वक ज की सहमत के बिना धन और आभूषण ले लेता है। प्रस्तुत समस्या में चोरी द्वारा लूट चोरी द्वारा लूट से संबंधित है। यहाँ का ज को नीचे गिरा देता है, अर्थात वह क्या करता है, वह ज का सदोष अवरोध कर, कारित करता है और उसे उपहति भी पहुंचाता है, जिससे कि उसका कार्य चोरी करने के लिए किया जाता है। और फिर ज की सहमत के बिना उसके धन और आभूषण भी ले लेता है, अतः वह क ने लूट की है। क्योंकि चोरी द्वारा लूट के लिए आवश्यक है कि चोरी करने में या चोरी करने के लिए या चोरी की संपत्ति को ले जाने के लिए सदोष अवरोध, मृत्यु या सदोष सदोष तत्काल सदोष अवरोध करता है, मृत्यु करता है, उपहति करता है, तत्काल उपहति करता है, तो वह अपराध क्या होता है कि वह चोरी लूट हो जाती है। चोरी तब लूट होती है जबकि चोरी करने के लिए या चोरी करने में या चोरी की संपत्ति को ले जाने में और सदोष अवरोध करता है, मृत्यु करता है, उपहति करता है, तत्काल मृत्यु करता है, तत्काल अवरोध करता है, तत्काल उपहति करता है, तो वह क्या हो जाती है, चोरी लूट हो जाती है। अतः प्रस्तुत मामले में कल ने का जो है लूट का दोषी होगा और सामान्य नियम है कि चोरी प्लस बल बराबर लूट। सामान्य क्या नियम है कि जो है चोरी प्लस जो बल है, हिंसा है, उसका प्रयोग तत्काल मृत्यु या मृत्यु, तत्काल मृत्यु, उपहति या तत्काल उपहति, सदोष अवरोध या तत्काल सदोष अवरोध के द्वारा जो है अगर चोरी की जाती है, जो कि चोरी करने में, चोरी की संपत्ति को ले जाने में, चोरी के लिए क्या करता है कि ये तीनों कार्य करता है कि मृत्यु तत्काल मृत्यु, उपहति तत्काल उपहति, अवरोध या तत्काल अवरोध, तो चोरी लूट बन जाती है। इस तरह मैं अन्य आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। ठीक है, धन्यवाद, thank you.